आप सबका स्वागत है manoj kumar das classes में। आज हम लोग कुछ मैथ्स लाए हैं जो कि बेसिक मैथ के कैटेगरी में आता है। इस टाइप का मैथ्स आपका मनोबल बढ़ाएगा, साथ में मैथ्स के प्रति रुचि रखेगा। तो इसलिए क्या है, कोई भी क्लास के आप हो इसको जरूर से जरूर देखें। चलिए चलते हैं, आज का क्लास स्टार्ट करते हैं। Question number one, when a non zero number is divided by itself. Non zero number मतलब जो जीरो ना हो, जैसे हम लोग सपोज कर लीजिए फाइव है, फाइव को फाइव से इटसेल्फ उसी से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, वन आएगा। अगर नाइन को नाइन से डिवाइड करेंगे तो भी वो क्या आएगा, वन। या फिर माइनस फाइव को माइनस फाइव से डिवाइड करेंगे तो भी वो वन आएगा। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, वन। इसका आंसर क्या हो जाएगा, वन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अब देखिए dividend equal to divisor plus into क्या होता है, प्लस रिमाइंडर। यहाँ क्या होगा, क्वोशेंट, क्वोशेंट होगा यहाँ, आप यहाँ फिल कर सकते हो। ठीक है, प्लस रिमाइंडर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए मैथ्स में जो है ना बेसिक नॉलेज बहुत ही फायदेमंद होता है। हम लोग अगर डीपली जान जाएंगे तो मैथ हमारे लिए बहुत ही इजी सब्जेक्ट होगा। और मेरा सपना भी यही है कि हर बच्चे जो है मैथ्स के प्रति रुचि बढ़े, इसलिए मैं ऐसा वीडियो लेके आता रहता हूँ। तो एक काम कीजिए, अगर आप नए हैं चैनल में तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि मैं और भी बच्चों से जुड़ पाऊँ। देखिए क्वेश्चन है थर्ड नंबर में, when a non zero number is divided by zero, कोई भी नॉन जीरो नंबर मतलब फाइव सिक्स कुछ भी बोलिए, तो अगर अगर जीरो से अगर डिवाइड करेंगे या फिर सेवन को हम लोग जीरो से डिवाइड करेंगे तो ये डिवाइड नहीं होता है। ठीक है, कभी भी जीरो से डिवाइड नहीं होगा वो। तो किसी भी नंबर को अगर हम लोग जीरो से डिवाइड करेंगे तो अनडिफाइंड हो जाएगा। क्या हो जाएगा, अनडिफाइंड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। The product of two number is 81, क्या दिया हुआ 81। If one of the number is three find the other. तो थ्री से अगर हम लोग 81 को डिवाइड कर देंगे तो हम लोग आंसर तक पहुंच जाएंगे। थ्री सेवन या ट्वेंटी वन, ये हो गया ट्वेंटी सेवन, इसका आंसर ट्वेंटी सेवन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। Question number five, x into sixty four equal to three two zero, x is equal to, तो ये सिक्सटी फोर यानी थ्री टू जीरो को अगर हम लोग सिक्सटी फोर से डिवाइड कर देंगे तो आंसर आ जाएगा, एक्स का वैल्यू निकल जाएगा। तो एट का टेबल से कट रहा है, तो एट एट जा सिक्सटी फोर, एट फोर जा थर्टी टू और जीरो, एट फाइव जा फोर्टी। आंसर क्या हो गया, फाइव। क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर हो गया फाइव। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। A number divided by 2587 gives 43 as quotient and 12 as remainder. Find the number. तो हम लोग का क्या होता है, डिविडेंड इक्वल टू क्या होता है, divisor into quotient plus remainder.
अब क्वेश्चन में देखिए, a number is divided by two five eight seven, two five eight seven gives forty three as a remainder, sorry quotient and remainder है ट्वेल्व, ठीक है। यानी कि इसको ये दोनों को मल्टीप्लाई करके इसको जोड़ेंगे तो हम लोग का डिविडेंड निकल जाएगा, ठीक है। तो टू फाइव एट सेवन को फोर्टी थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। देखिए मल्टीप्लाई करने के बाद ये आया और इसमें क्या जोड़ना है, ट्वेल्व ऐड करना, ठीक है। ये हो गया इसका आंसर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Question number seven, the price of a toy is twenty eight. क्या है price? Twenty eight. How many of these can a shopkeeper buy with five hundred sixty? Five hundred sixty को अगर ट्वेंटी एट से डिवाइड करेंगे तो नंबर ऑफ टॉयज निकल जाएगा जो हम लोग खरीद सकते हैं, ठीक है। तो सेवन का टेबल से कट रहा है, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, ट्वेंटी, यानी कि ट्वेंटी टॉयज हम लोग खरीद सकते हैं। देखिए बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, अगर हम लोग का बेसिक स्ट्रांग रहेगा ना तो हम लोग कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी हम लोग अच्छा कर सकते हैं। इसलिए बेसिक हम लोग का मजबूत होना चाहिए मैथ्स के मामले में, अदर सब्जेक्ट के मामले में भी, ठीक है। तो क्वेश्चन सेवन का आंसर हो गया ट्वेंटी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। If a carton contain six bottles, six bottles है, how many such carton will contain ninety bottles? तो नाइन्टी बोतल के लिए सिक्स से डिवाइड कर देंगे तो आ जाएगा आंसर, ठीक है। तो थ्री का टेबल में टू बार में और ये थ्री थ्री जा नाइन जीरो, टू वन जा टू और ये फिफ्टीन आ गया कितना, इसका आंसर फिफ्टीन। क्वेश्चन नंबर एट का आंसर हो गया फिफ्टीन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। How many sevens are there in six thirty? तो सिक्स थर्टी में कितना सेवन है, तो सेवन से डिवाइड कर देंगे तो पता चल जाएगा कितना सेवन है, ठीक है। नाइन्टी, नाइन्टी हो गया इसका आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन में चलते हैं जो कि आज का अंतिम क्वेश्चन होगा। What is the product of the largest two digit number and the smallest three digit number? तो लार्जेस्ट टू डिजिट नंबर क्या होता है? Ninety nine. Smallest three digit number क्या होगा? हंड्रेड। अब इसको मल्टीप्लाई करने करना है, प्रोडक्ट है तो नाइन्टी नाइन को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे, नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड आंसर हो जाएगा इसका। तो ऐसे ही क्लासेस के लिए बने रहे, चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.